अब हमारा एक और इंपॉर्टेंट पार्ट आ रहा है, दैट इज arrays. ये भी करीब करीब सारी programming लैंग्वेजेस में एरे का यूज होता है। तो एग्जैक्टली अगर हम देखें कि व्हाट इज एरे, तो एरे क्या होता है। अभी हमने जैसे वेरिएबल्स देखा था पहले वाले, अ, उसमें चैप्टर्स में, जिसमें एरे वो वेरिएबल आया था। तो वेरिएबल ने क्या, वेरिएबल क्या था, वेरिएबल मैंने आपको बताया था, variable is like a container which holds a value. तो वेरिएबल कोई कंटेनर होता है जो वैल्यू होल्ड करता है। जैसे हमने बोला x, x equals to five, तो अब वेरिएबल x ने फाइव वैल्यू होल्ड कर ली, लेकिन अब मेरी जरूरत ऐसी हो सकती है कि मेरे पास बहुत सारी वैल्यूज हो सकती हैं, five, six, seven, eight, nine, ten, twenty, fifteen, nineteen, seventeen, बहुत सारी हो सकती है। तो अब अगर इतनी सारी वैल्यूज होंगी तो उनको मैं स्टोर करवाने के लिए इतने सारे वेरिएबल्स बार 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 तो नहीं लिख पाऊंगा कि x लिखा, फिर y लिखा, z लिखा, एक्स वाई लिखा, पता नहीं क्या क्या नाम लिखने पड़ेंगे। इसकी वजह से मेरा प्रोग्राम भी बड़ा हो जाएगा और बहुत कॉम्प्लेक्स हो जाएगा, कंफ्यूजिंग हो जाएगा। तो वो कॉम्प्लेक्सिटी, कंफ्यूजन हटाने के लिए एक ऑप्शन आया, दैट इज कॉल्ड अरे। तो अरे भी क्या होता है, अरे भी एक वेरिएबल टाइप है। ये एक वेरिएबल है, यानी कि एक कंटेनर है, मगर किस तरीके का कंटेनर है, ये एक ही container multiple values in a single variable, यानी कि एक ही वेरिएबल के अंदर आप मल्टीपल वैल्यूज को स्टोर कर पाओगे और आपको सिर्फ एक वेरिएबल बनाने की जरूरत पड़ेगी। जैसे आपने x बनाया और x के अंदर ही आपने बहुत सारी वैल्यूज डिफरेंट डिफरेंट होल्ड कर ली। तो यहाँ पे हम जैसे हमने स्ट्रिंग टाइप का एक वेरिएबल बनाया कार्स, जो कि चार वैल्यूज को होल्ड करेगा, ये हमने बता दिया। अब ये वे-, ये है अरे। जैसे हमने पहले देखा था इंट आई लिखा हुआ था, यानी कि वो आई टाइप का एक वेरिएबल बनाया था, इंटीजर टाइप का। यहाँ पे एरे जब बनाते हैं तो ऐसा ब्रैकेट यूज करके उस ब्रैकेट के अंदर हम बताते हैं कितनी वैल्यूज लगानी है, और यहाँ पे हम बताते हैं कौन सा डेटा स्टोर करेगा, यानी स्ट्रिंग डेटा स्टोर होगा। कार्स नाम का एक वेरिएबल एरे बनेगा जो कि चार स्ट्रिंग वैल्यूज को होल्ड करेगा। फिर वैल्यू कैसे देते हैं, कर्ली ब्रैकेट के अंदर डबल कोटेशन के अंदर पहली वैल्यू कॉमा दूसरी वैल्यू कॉमा तीसरी कॉमा चौथी, ऐसे चारों वैल्यू हमने एक ही वेरिएबल के अंदर डाल दी और ये अरे टाइप का वेरिएबल बना दिया। ऐसे ही अगर हमें नंबर टाइप का डेटा स्टोर करना है, इंटीजर माई नम, ये एक ना-, नाम दे दिया हमने वेरिएबल का, ये तीन इंटीजर टाइप के डेटा को होल्ड कर रहा है, टेन, ट्वेंटी, थर्टी। तो ऐसे करके जब हमें multiple values of a single type, यानी कि यहाँ पे मल्टीपल वैल्यूज तो हैं पर टाइप कौन सी है? स्ट्रिंग। यहाँ पे भी मल्टीपल वैल्यूज हैं बट टाइप है इंटीजर। तो multiple values of a single type hold करने के लिए हम एक नाम यानी एरे का एक ही एरे बनाया एक ही नाम से और उनमें मल्टीपल वैल्यूज डाल दिए। तो दिस इज कॉल्ड एरे। और एरे का मेन यूज क्या हुआ कि हमें मल्टीपल वैल्यूज को स्टोर करने के लिए कोई कंटेनर की जरूरत है तो एरे बना लेना चाहिए। This is the use of array. हम एरे को भी आगे देखेंगे। और अब हम जैसे एरे के साथ लूप्स को कैसे यूज करते हैं, एरे की साइज कैसे वो करते हैं, तो ये आप चीजें देख सकते हो। This is called array. तो हम इसको भी चेक करेंगे।